हेलो नमस्ते स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने प्यारे चहेते ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जिसका नाम है rpsc adda. और दोस्तों आप सभी को पता है, आप सभी इन दिनों Haryana PGT commerce mains written exam की तैयारी कर रहे हैं। ऑलरेडी 13 अक्टूबर को आपको सभी को पता है कि आपका स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था और उसके बाद हमने सबसे पहले आंसर की भी जारी करी थी और उसका रिजल्ट भी दोस्तों आपका आउट हो चुका है। और कुछ स्टूडेंट्स को लग रहा था कि उस टाइम की आपका जो एग्जाम है वो 10 नवंबर को जो इन्होंने डेट दी है वो पोस्टपोन हो सकती है, क्योंकि अभी रिटन एग्जाम में टाइम मिलेगा, उसके बाद स्क्रीनिंग का उस समय रिजल्ट भी नहीं आया था। तो वो सारी जो आपका मिथ्या दिमाग में चल रही थी उन सभी कंफ्यूजन को फाइनली एचपीएससी जो आपका बोर्ड है उसने क्लियरिटी कर दी है और आपके मेंस की एग्जाम डेट फाइनली ऑफिशियली यहाँ पर जारी कर दी है। तो दोस्तों किस तरीके से आप अपना एडमिट का आप देखोगे उसके बारे में आपकी पूरी जानकारी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। एक बार फिर से स्वागत करता हूँ, इस सेशन में बने रहिएगा। और आप सभी को बता दूं कि आपका एग्जाम कब और कितनी बजे यहाँ पर होने वाला है। उससे पहले आप सभी को एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं दे दूं, आप सभी के लिए हमने एक WhatsApp कम्युनिटी ग्रुप बना रखा है, उसमें से मैक्सिमम स्टूडेंट ऑलरेडी इसको ज्वाइन कर चुके हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा WhatsApp कम्युनिटी ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो इसको ज्वाइन कर लीजिए। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दोस्तों मिल जाएगा, ताकि इस तरीके के अपडेट्स हो गए, न्यू जॉब के अपडेट्स हो गए, डेली के पोल्स हो गए, क्लासेस के अपडेट हो गए, क्विज हो गई, और भी कोई आपके बेनिफिशियली कोई जानकारी है तो वो हम आप तक यहाँ पर पहुंचा पाए, उसके लिए आप हमारा चैनल एक बार ज्वाइन निश्चित रूप से कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के चलते हैं हमारे Haryana public service commission HPSC का जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आपका यहाँ पर आया है उस अनाउंसमेंट को आपको मैं बता देता हूं। तो दोस्तों देखिए आज ही की न्यूज है यहाँ पर। तो आपके दिमाग में चल रहा था कि वो स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ है, उसके बाद रिजल्ट भी अभी तीन चार दिन पहले ही आउट हुआ है, तो कहीं ना कहीं आपको पहले लग रहा था कि ये एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगा, मतलब दस नवंबर को नहीं होगा। तो एचपीएससी बोर्ड ने क्लियर कर दिया अनाउंस करके कि एग्जाम तय समय पर ही होगा और तय दिन जो इन्होंने डिसाइड किया है उसी दिन होगा। तो आप अपनी तैयारी में कोई भी कमी मत रखिए, अपनी तैयारी जो आपने जारी रखी है उसमें और आप मेहनत शुरू कर दीजिए, क्योंकि आज चार नवंबर हो चुका है और अब एग्जाम की काउंटडाउन दोस्तों शुरू हो चुकी है। तो देखिए पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स यानी कि जो आपका PGT Commerce का जो रिटर्न एग्जाम है यानी मेंस एग्जाम है उसका डिक्लेरेशन आज एचपीएससी ने कर दिया है ऑफिशियली। और देखिए दोस्तों ये क्लियर लिखा हुआ है कि 10 नवंबर 2024 को आपका सुबह 10 बजे से 1 बजे तक आपका मेंस रिटर्न का एग्जाम तीन घंटे का होने वाला है। मतलब एक बात तो क्लियर कर दी है कि आपका एग्जाम 10 नवंबर को ही होगा और दिन में सुबह 10 बजे से 1 बजे तक होगा। तो किसी भी प्रकार से अब आपको अपनी ढिलाई नहीं देनी है, आप एग्जाम में लगे हुए हो, उस तैयारी को आप रेगुलर मेंटेन रखना दोस्तों। The candidates are advised to download their admit card from the link provided on the commission website, ये आपको दे रखी है, विथ इफेक्ट फ्रॉम फिफ्थ नवंबर, यानी कि कल से, आज चार नवंबर हो चुकी है, कल से इस साइट पे आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा। तो आप अपना एडमिट कार्ड तय समय पर डाउनलोड कर ले। हो सकता है कल थोड़ी साइट बिजी हो तो सुबह होते ही आप डाउनलोड नहीं कर पाए, लेकिन इस साइट को कल दिन से ही आपको देखना स्टार्ट कर देना है, ठीक है। और एग्जाम डेट वापस बोल रहा हूं, एक बार बता चुका हूं, दस नवंबर को आपका एग्जाम है सुबह दस से लगाकर एक बजे तक। तो आप अपनी तैयारी में कोई कमी मत रखिए, छह दिन है, इन छह दिनों में जितनी हो सके बरकस तैयारी कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट आप अपना अपने आप को डेडिकेट करते हुए इस तैयारी में अपने आप को लगा दीजिए। ठीक है दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट जानकारी आपको मैंने बता दी। दस नवंबर को आपका एग्जाम है, दस से एक बजे तक। कल एडमिट कार्ड आपके आ जाएंगे। Candidates are directly to the download the admit card and take point of the same on A four size paper so that their photos and other particulars can easily be seen और वेरीफाइड। यही कहना चाह रहे हैं कि आपका एडमिट कार्ड जो है वो आपको ए फोर साइज पेपर पर ही डाउनलोड करके ले जाना है, जिससे कि एग्जाम के रूल्स एंड रेगुलेशंस, आपके फोटो, आपका नाम, आपका सिग्नेचर, एग्जाम डेट, आपका एग्जाम सेंटर, जो भी जनरली आप सब जानते हैं, वैसे एक जनरल एडवाइस है ये, तो उसको आप सही तरीके से देख पाए और वो सही तरीके से वेरीफाई भी हो जाए। मतलब आपको एडमिट कार्ड ए फोर साइज में ही ले जाना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, जिससे कि आपका जो एग्जामिनर है, वीक्षक हैं, वो भी आपका फोटो, आपका नाम, आपका साइन, आपके एग्जाम से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन को वेरीफाई कर पाए, देख पाए। Candidates having small size admit cards with unclear photos and signature will not be allowed to their enter examination. देखो बहुत अच्छी बात है, बहुत सारे अदर स्टेट में ये बात नहीं बताते, लेकिन हरियाणा ने ये क्लियर बात बता दी है कि आपका एडमिट कार्ड अगर ए फोर साइज में नहीं हुआ है और अगर एग्जामिनर को आपका फोटो, आपका साइन, आपका डेट, एग्जाम सेंटर या आपके बारे में भी कुछ भी चीज क्लियर नहीं दिख रही है तो आपको एग्जाम सेंटर से बाहर निकाला जा सकता है, आपको एग्जाम में अलाउ नहीं करेंगे। तो एक जनरल इंफॉर्मेशन है, लेकिन आपको पता भी है, लेकिन फिर भी आपको ध्यान रखना है ए फोर साइज में ही एडमिट कार्ड लेके जाना है। बाकी की जानकारी आपको सब पता ही है, ठीक है। और the candidates are advise to read the all instruction on the admit card are very carefully. Admit card पर जितने भी इंस्ट्रक्शंस हैं या इस नोटिफिकेशन के साथ या एडमिट कार्ड के पीछे कुछ पेजेस पर जो इंस्ट्रक्शंस आते हैं उनको सही तरीके से केयरफुली, सावधानी से एक बार पढ़ लें, उनको समझ लें। अगर कोई चीज आपकी तरफ से गलती होती है तो जिम्मेदार आप होंगे, एग्जामिनर या बोर्ड नहीं होगा, कैंडिडेट ही फाइनली लाइबल होता है। तो सारी चीजें पढ़ लें एक बार, सही जानकारी देख लें, एडमिट कार्ड, अपना सेंटर, सब कुछ वेरीफाई करके ही एग्जाम सेंटर पे आप पहुंचे। ये इंफॉर्मेशन आपको देनी थी। वापस बता देता हूं, दस नवंबर को आपका एग्जाम है, सुबह दस से एक, तीन घंटे का आपका रेंट, आपका जो मेंस एग्जाम है वो आपका यहाँ पर होने वाला है। तो दोस्तों आपको बात मैंने क्लियर कर दी है। उसके बाद आपको बता दूं, rpsc adda एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर हर सब्जेक्ट के लिए इंडिविजुअल एक्सपर्टीज टीम हमारे साथ में है। हम स्टूडेंट्स के सपनों के साथ समझौता नहीं करते हैं, इसीलिए हर सब्जेक्ट के लिए एक इंडिविजुअल फैकल्टी है जो कई सालों का एक्सपीरियंस रखती है और कई स्टूडेंट्स को राजकीय सेवा में पहुंचा चुकी है। इस बार नंबर आपका है तो कहीं ना कहीं एक भरोसेमंद प्लेटफॉर्म के साथ आप जुड़े चुके हो, ये आप कह सकते हो। फिलहाल ये एग्जाम तो आपका अभी हो रहा है, आप हमसे कोई कोर्स नहीं लेंगे मुझे पता है, लेकिन एक भरोसेमंद टीम जो है उसके साथ आप जुड़े हुए और आगे भी फर्दर आप कोई तैयारी करते हैं तो हमें आपकी जो टीम है वो आपके साथ हमेशा लगी हुई है, आपके साथ कदम से कदम मिलाकर आपके साथ चल रही है। ये भरोसा आपको बताना जरूरी है, इसलिए आपको पूरी फैकल्टी टीम से यहाँ पर मैं परिचय करवा रहा हूँ। उसके बाद अगर मैं बता दूं तो आप देख सकते हैं rpsc adda ने पिछले कुछ सालों में कई रिजल्ट दिए हैं, चाहे वो सीबीएसई का हो या वो कॉटन कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का हो, सीबीएसई जूनियर अकाउंटेंट का हो, यूजीसी नेट का हो, या एमपीपीएससी टैक्सेशन का हो, या एमपीएचएसटी एसटी का हो, या प्रीलिम्स मेंस का एग्जाम हो या उत्तराखंड सहायक लेखाकार या आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चर का एग्जाम हो, हर एग्जाम में हमने रिजल्ट दिए हैं दोस्तों। इस बार बारी आपकी है, तो तैयारी कीजिए, सिलेक्शन लीजिए और इस बार सफलता का परचम आप भी हमारे साथ ले रही है। इस बीच आपको बता दूं, हरियाणा के अंदर अभी दो ही एग्जाम ट्रेंड में है, हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर और haryana pgt Commerce। फिलहाल PGT Commerce का एग्जाम आपके सामने है तो मैं आपको नहीं कहूंगा, लेकिन टेस्ट सीरीज जरूर परचेस कर सकते हैं। लेकिन अगर आप हरियाणा पीजीटी असिस्टेंट प्रोफेसर की आप तैयारी कर रहे हैं तो ये कोर्स हमारे यहाँ पर बिल्कुल अवेलेबल है, आप परचेस कर सकते हैं और मात्र थ्री ट्रिपल नाइन के अंदर दोस्तों कोर्स आपको मिल जाएगा। तो बिना किसी देरी के, क्योंकि रिटन एग्जाम से भी आप 10 नवंबर को फ्री हो जाओगे, आप प्लान कर रहे हो कि असिस्टेंट प्रोफेसर का भी आप तैयारी करना चाहते हो तो बिल्कुल हमसे जुड़िए और इस कोर्स को लेकर अपनी तैयारी को यहाँ पर मजबूत कीजिए। और हरियाणा असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप चाहते हैं कि सर कोई ऐसी स्पेशल टेस्ट सीरीज मिल जाए तो वो भी अवेलेबल है और वो भी फोर डबल नाइन के अंदर वन थाउजेंड एमसीक्यूज आपको मिलेंगे बाईलिंगुअल विथ वीडियो सोल्यूशन के साथ। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको यहाँ पर हम दे रहे हैं, तो बिल्कुल आप प्लान कीजिए। ये अभ्यास सीरीज के नाम से है ताकि आपकी तैयारी हो जाए। rpsc adda फेमस क्यों है आप सब जानते ही हैं, वैसे हर तरीके से हम आपसे जुड़े हुए हैं, हर सब्जेक्ट के लिए एक्सपर्टीज टीम है, बुक की प्रैक्टिस सीरीज करवाते हैं, 15 सालों से अनुभवी टीम यहाँ पर हमारे साथ जुड़ी हुई है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करवाते हैं, प्रत्येक स्टूडेंट से पर्सनल हमारी मेंटरशिप होती है और आफ्टर सेल सपोर्टिंग टीम भी आपके साथ जुड़ी हुई है। बेस्ट एजुकेटर्स टीम में है, बेस्ट कंसेप्ट हम देते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और डाउट सेशन भी हमेशा करवाते रहते हैं। और अगर हमसे जुड़ने में, हमसे कोई बात करने में, कोई क्वेरी आपकी पूछने में, हमसे जुड़ने में कोई किसी प्रकार की अगर आपको समस्या लगती है तो स्क्रीन पर दो नंबर दिए गए हैं, उन पर आप कॉल करके अपनी समस्या बताकर उसका तुरंत प्रभाव से समाधान यहाँ पर प्राप्त कर सकते हैं। हमारा एक टेलीग्राम चैनल है rpsc adda का, उसे भी दोस्तों आप यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। और एक प्यारा सा यूट्यूब चैनल है जो मैं आपको कहता हूँ हर बार, उसे भी आप इस तरीके से यहाँ पर सब्सक्राइब कर लें ताकि घर बैठे इस तरीके की इंफॉर्मेशन, इस तरीके के सेशंस और भी कोई बेनिफिशरी क्लासेस, कोई मैराथन क्लासेस या फ्री हमारे जो सेशन होते हैं वो आप तक हम घर पे पहुंचा पाए, उसके लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल भी दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thank you so much guys आप सभी का लास्ट तक इस सेशन में बने रहने के लिए। इसी तरीके के सेशंस के साथ एक बार और मिलते रहेंगे नेक्स्ट आगे भी। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। Thank you so much.